तो आज हम लोग देखने वाले हैं आप कैसे ये पता कर सकते हो कि कहाँ आपको सेटअप बने तो ट्रेड करना है और कहाँ आपके सेटअप बने तभी भी आपको ट्रेड नहीं करना है। क्योंकि अगर आप इस चीज़ को समझ जाते हो तो आपके 70% जो ट्रेड होंगे उसमें आपके लॉसेस तो एटलीस्ट कम हो जाएंगे। तो प्लीज़ इस चीज़ को देख लेना। प्राइस एक्शन का बहुत ही बेसिक सा कॉन्सेप्ट है, पर मैंने इसे कैसे सीखा था और अब मैं कैसे इसे यूज करता हूँ उसमें जमीन और आसमान का फर्क है। तो प्लीज़ इसे स्टार्ट करते हैं और वीडियो बहुत ही छोटी रखने की कोशिश करूंगा और बहुत ही नॉलेजफुल है, तो देख लेना। और वैसे वीडियोस के लिए आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब और लाइक कर सकते हो। देखने के बाद अगर अच्छा लगे तब करना, नहीं तो कोई बात। तो अभी मैंने आप लोगों के सामने एक चार्ट लगा रखा है। सबसे पहले हम लोग इसे क्लीन कर लेते हैं कि कुछ भी इस पर दिखे ना। ये हमारा पेटीएम का चार्ट है, डेली टाइम फ्रेम है हमारा। और अगर आप मान लो कि इस पर कोई स्ट्रेटजी है जिसके हिसाब से हमें यहाँ एक ट्रेड बनता हुआ दिख रहा है कि हम कोई यहाँ हमें एक ट्रेड बनता हुआ दिख रहा है कि लाइक हम यहाँ से ट्रेड लेके एक यहाँ तक हम एक टारगेट ले सकते हैं। क्या आप इस स्टॉक पे ट्रेड करना पसंद करोगे कि हाँ ठीक है हम इस स्टॉक पे ट्रेड करेंगे, क्या वो आप चाहोगे? अब ये एक ऐसा स्टॉक है जिस पे भी आपको एक यहाँ सेटअप बनता हुआ दिख रहा है, तो क्या आप इस पे ट्रेड करना चाहोगे, या जो हमने पहले स्टॉक देखा था पेटीएम, आप यहाँ इस पे ट्रेड लेना चाहोगे, या ये जो स्टॉक है अभी हाल ही फिलहाल में लिस्ट हुआ है और ये कुछ ऐसा है तो आप इस पर ट्रेड लेना चाहोगे, या एक चौथा स्टॉक भी है हमारे पास और ये भी मतलब एक अच्छा खासा रैली के बाद थोड़ा डाउन आने के बाद अभी भी मतलब एक अच्छा बुलिश कैंडल बना के जाने की कोशिश कर रहा है, तो आप किस पे ट्रेड लेना पसंद करोगे? ठीक है, ये मेरा क्वेश्चन है आपसे। तो अब मैं आपको दिखाऊंगा कि मैं लाइक किस तरह से देखूंगा, मैं किस तरह से चीज़ों को देखता हूँ, market structure को मैं कैसे देखता हूँ। तो हम यहाँ से इसे हटा देते हैं, ठीक है। अब सबसे पहले पेटीएम पे चलते हैं कि लाइक मैं इसे क्यों नहीं इस पर मैं ट्रेड करना चाहूँगा। ठीक है, देखो क्यों नहीं करना चाहूँगा उसका सिंपल सा रीज़न है कि ये देखो एक मतलब यहाँ से चलना शुरू हुआ है और ये 126% का रिटर्न दे चुका है हमें। ठीक है, मतलब अगर आप देखते हो पेटीएम के चार्ट को तो ये कहीं रुका ही नहीं है। ये मतलब सिर्फ आ, क्या कहते हैं, मतलब कुछ बूस्टर वाली चीज़ खा खा के बस बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, कहीं भी रुका ही नहीं है। कहीं एक रीजनेबल जो पुल बैक आता है वो इसने लिया ही नहीं है। देखो पहली चीज़ ये। दूसरी चीज़ आप ये देखो कि ये इसने एक बहुत पोटे मतलब बहुत ही अच्छे बायर के साथ, मतलब कि बायर में जब स्ट्रॉन्ग था तब इसने एक यहाँ तक का रैली लगाया और उसके बाद एक बार नीचे आया, फिर यहाँ से कोशिश किया, फिर उसी लेवल पे जाके अटका, फिर वहाँ से नीचे आया, फिर वहीं से कोशिश करके हल्का ऊपर गया और फिर यहाँ से इस तरह से नीचे आ गया। ठीक है, तो मतलब क्या हो रहा है कि यहाँ हमें देख के लग रहा था कि बाहर स्ट्रॉन्ग है, बाहर मतलब हायर हाई हायर हाई बना के निकले जा रहा है, पर अब वो चीज़ देखने को नहीं मिल रही है। ठीक है, और अब ये धीरे धीरे अपने सपोर्ट के पास भी आ चुका है। एक लाख यहाँ बेस बना रहा है, बेस बनाने के बाद हो सके कि यहाँ से और 100 पॉइंट का मोमेंटम दे दे, या हो सके कि और ये यहाँ से 20-30 पॉइंट टूट जाए स्टॉक। ठीक है, टूट जाए, ये भी हो सकता है। तो होने को दोनों हो सकता है। तो इस पर मेरा, क्योंकि मुझे ये कॉन्सेप्ट पता है, तो अब मेरा इस पर कन्विक्शन नहीं आएगा कि मैं इस स्टॉक में ट्रेड ले पाऊँ। अब ये ये एक दूसरा स्टॉक है। ठीक है, अब अगर आप इसमें फिबोनाची भी लगा के देखते हो अगर, तो ये अपने हाई से ऑलमोस्ट अभी फिफ्टी परसेंट के लेवल के पास चल रहा है। तो अगर आप देखते हो कि ये कहाँ है कि ये लाइक बढ़ा था, फिर आया था, फिर बढ़ा है, फिर आया है, और अब ये फिर जाने का मतलब एक कंफर्मेशन भी हो चुका है। और अपना देखो अपने ट्रेंड लाइन के पास है, अभी पूरे अपने हाई पे नहीं है, हाई से भी अपने नीचे है। मतलब इसका हाई अगर आप देखोगे तो आ, इसका अगर आप टॉप पे देखोगे तो मैं आपको दिखाता हूँ, टॉप पे देखोगे तो टू नाइन्टी सेवन का इसका टॉप है, और लेटेस्ट का टॉप देखोगे तो टू सिक्सटी सिक्स का है, और अभी ये चल रहा है टू ट्वेंटी पे। तो मतलब एक बहुत अच्छा पोटेंशियल इसमें बनता है कि अगर कोई ट्रेड लेगा तो उसको लाइक इतना तो लाइक मिल सकता है, ठीक है। ये उसका एक पोटेंशियल इसमें बन रहा है, जो मुझे लग रहा है वो मैं बता रहा हूँ। तो अगर मुझे लेना होगा तो मेरे लिए ये थोड़ा एक सूटेबल लग रहा है। वन इस टू थ्री का मैं रिस्क रिवॉर्ड लेके चल रहा हूँ। मैं अभी एग्जांपल दे रहा हूँ, किसी भी भी आपको ट्रेड नहीं करना है, करना है तो आप अपने रिस्क पे देखना है कि शायद पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आपका स्टॉप लॉस क्या होगा, आपका इसमें कैपिटल का कितने परसेंट आप पैसा डिप्लॉय करने वाले हो। जब तक आपको ये बेसिक चीज़ें नहीं पता है आप ट्रेड मत करना, करोगे तो लॉसेस आपके होंगे। तो और ये एक तीसरा स्टॉक है जो अभी हाल फिलहाल में ही कुछ महीने पहले ही मार्केट में नया नया वाला आया है, लिस्ट हुआ है। और उसके बाद मतलब आते ही इसके साथ ये हुआ कि ये थोड़ा नीचे आ गया, 27% टूटा, और फिर यहाँ से टूटने के बाद ये फिर 21% ऊपर गया, फिर वहाँ से टूटने के बाद फिर ये 16% नीचे आया, 16% के बाद अभी अगर देखा जाए तो ये अभी 11% ऊपर भी चला गया। इसे हम लोग एक मिनट के लिए लाइन चार्ट कर लेते हैं। लाइन चार्ट पे अगर आप आके देखते हो तो इसने कभी तक अभी तक मतलब पूरा नीचे आने के बाद यहाँ इसने अपना अपना लो लगाया है। लो लगाने के बाद इस लो को इसने रिस्पेक्ट किया है, अब इसके ऊपर ही ऊपर निकलता जा रहा है। तो मेरे लिए ये कोई बहुत अच्छा तो स्टॉक नहीं है, पर मैं इस पर भी एक बेट ले सकता हूँ। मतलब अगर मान लो मेरे पास सौ रुपये हैं तो मैं तीन रुपये दो रुपये में इस पर भी लगा सकता हूँ, ठीक है। अगर आप इस कैंडल को छोड़ दो, पहली कैंडल को छोड़ दो, तो जो कॉमन सेंस हम लोग कहते हैं कि जब भी एक बायर का कैंडल बन रहा है वो बड़े बन रहे हैं, और जो सेलर के कैंडल है वो छोटे बन रहे हैं। बायर का कैंडल देखो, फिर सेलर के कैंडल देखो, मतलब अधिकतर जो बायर के कैंडल है और जो अधिकतर सेलर के कैंडल है उसमें आपको अधिकतर दिखेगा कि जो बायर कैंडल है वो बड़े हैं। तो ये कॉमन सेंस एनालिसिस आप बोल सकते हो, कुछ भी बोलो कि लाइक मुझे देखने से ये लग रहा है और पहले दूसरी चीज़ ये लग रही है कि इसने कभी अपने लो को ब्रेक नहीं किया, तो एक ये भी एक पोटेंशियल दे रहा है कि हाँ ठीक है, इस पे मैं जा सकता हूँ। अगर अभी तक के तीनों स्टॉक में देखा जाए तो ये जो स्टॉक है इस पे मेरा सबसे ज़्यादा कन्विक्शन अभी बन रहा है, क्योंकि ये एक प्रूवन स्टॉक है, मतलब इसके बहुत सारे डाटा हमारे पास अवेलेबल हैं। हम देख सकते हैं कि ये भी अपने लो को कभी ब्रेक नहीं किया अभी तक, ट्रेंड लाइन को अच्छे तरीके से रिस्पेक्ट कर रहा है और हमारा फिबोनाची के हिसाब से सेटअप भी बना है। तो मतलब बहुत सारी चीज़ें इसके साथ एड ऑन हो रही हैं, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं एक ये फाइनल स्टॉक, और ये भी देखते हो कि आ, ये भी मतलब देखता है कि जब तक इसने इस वाले लेवल को अपने नहीं निकाला था, ये जो इसका लेवल था इसने नहीं निकाला था, मतलब इसके नीचे साइडवेज था, साइडवेज निकालने के बाद ये मतलब बहुत फटा है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये यहाँ से मतलब 41% ऑलमोस्ट 32 दिन में 42% का इसने मोमेंटम किया। तो आप देख सकते हो कि अच्छा खासा रैली किया, और उसके बाद अगर देखा जाए टॉप से अपने तो ये ट्वेंटी टू परसेंट नीचे आया था, अब फिर यहाँ से ये फिर ऑलमोस्ट सत्रह परसेंट ऊपर निकल गया है, ठीक है।
तो आप देखते हो कि मतलब ठीक है, मतलब सब कुछ अच्छा जा रहा है, पर इसमें स्टॉप लॉस क्या हो रहा है, पंद्रह पॉइंट का, पंद्रह परसेंट का स्टॉप लॉस बन रहा है। क्योंकि अगर आप यहाँ एंट्री करोगे अब तो आपका स्टॉप लॉस अब यहाँ होना चाहिए, इसके अगर आप बीच में कहीं रखते हो तो वो आपका स्टॉप लॉस जाएगा ही जाएगा। क्योंकि देखो सिंपल सी चीज़ है कि कोई भी ये नहीं चाहता कि सब कोई पैसे बना ले, तो ये क्या करेगा कि जाएगा थोड़ा बड़ा, फिर नीचे, फिर बड़ा, फिर नीचे, फिर नीचे, ऐसे करते करते दिखाएगा कि ले जाएगा ले जाएगा और फिर यहाँ से ऐसे निकल सकता है, ठीक है। तो अधिकतर केसेस में क्या होता है कि लाइक चाहे एक बहुत बड़ा वीक बना दे, वीक बनाने के बाद ये फिर यहीं से इस तरह से ये कंटिन्यू कर दे, तो कुछ ऐसा भी हो सकता है। तो होने को कुछ भी हो सकता है। तो हम लोग सेफ साइड के लिए क्या कर सकते हैं कि अपना स्टॉप लॉस हम ऐसा स्टॉक फाइंड आउट करें जिसमें हम अपना स्टॉप लॉस हम देख लें कि हमारे हिसाब से बैठ रहा है नहीं बैठ रहा। तो ये हमारा सेटअप स्ट्रक्चर भी सही लग रहा है, पर इसमें भी वही दिक्कत है जो हमारे पेटीएम में देखा था हमने, लाइक ये स्टॉक भी भागे जा रहा है भागे जा रहा है, थोड़ा आराम किया है, रुका है, पर अभी भी भाग रहा है। तो उतना एक तो स्टॉप लॉस बढ़ा है, प्लस हमारा जो स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर के हिसाब से भी ये मतलब बहुत ज़्यादा स्ट्रेच हो चुका है, थोड़ा बहुत रिलैक्स किया पर अभी भी भागने की कोशिश कर रहा है। तो ये मुझे अब यहाँ से अगर देखा जाए, ऐसे अगर हम वन टू थ्री करें तो अब नहीं पता कि मुझे यहाँ से फोर्टी सेवन परसेंट का रिटर्न मिलेगा, कितने टाइम में मिलेगा, पर मुझे इस पर भरोसा है क्योंकि ये थोड़ा एक नया स्टॉक है तो मैं इस पर कम लूँगा पर एक बेट ले सकता हूँ क्योंकि ये अभी अच्छा दिख रहा है। और मैं अगर मुझे फुल पोटेंशियल के साथ जाना होता तो मैं इस पे जाऊँगा क्योंकि ये अपने हाई को भी ब्रेक नहीं कर रहा, ट्रेंड लाइन को भी फॉलो कर रहा है, फिबोनाची पे भी आ रहा है, मतलब मल्टीपल कंफर्मेशन इस स्टॉक पे आ रहा है। तो इस तरह से आपको भी ट्रेड मतलब सेटअप अगर मैं दिखा दूँ कि मैं किस सेटअप की बात कर रहा हूँ तो शायद आपको अच्छे समझ में आएगा। तो लाइक हम यहाँ से चल के आ, क्या करते हैं, ई एम ए लगाते हैं मैंने, ठीक है। तो ये मैंने मतलब इस पर मैं अभी बैक टेस्ट कर रहा हूँ। स्ट्रेटजी मैंने सुन रखी है, बहुत अच्छी है, मेरी स्ट्रेटजी नहीं है पर काफ़ी अच्छी स्ट्रेटजी है। इसे आप लोग थ्री थर्टी के नाम से जानते होंगे कि एक तीन ई एम ए होता है। मैं आपको सेटिंग दिखा देता हूँ कि अच्छे समझ में आ जाए। तो अगर आप इसे देखते हो तो एक तीन ई एम ए है, एक तीस ई एम ए है, बाकी मैंने सब कुछ ये जो बाकी के हैं मैंने ऑफ कर रखे हैं, ठीक है। तो इस पर स्ट्रेटजी बहुत ही सिंपल होता है कि जब जो तीन ई एम ए है वो तीस को काटता है तब आप वहाँ एक एंट्री प्लान कर सकते हो और उसके बाद एक ट्रेड चाहो तो ले सकते हो। बहुत ही सिंपल सी स्ट्रेटजी है, आप जितना बड़े टाइम फ्रेम पे जाओगे उतना अच्छा तरीके से काम करता है। या इसी स्ट्रेटजी की बात नहीं है, कोई भी स्ट्रेटजी बड़े टाइम फ्रेम पे अच्छे काम करती है। अगर मैं एक काम करते हैं, इस चीज़ को क्लीन करते हैं, तो अगर आप इसे भी देखते हो तो वहीं सेम सेटअप इस पर भी बन रहा है, सेम सेटअप आपको यहाँ भी बनता हुआ दिख रहा है, सेम सेटअप आपको यहाँ भी बनता हुआ दिख रहा है, ठीक है। अगर आप सेम सेम सेटअप देखते हो तो आपको यहाँ भी बनता हुआ दिख रहा है, ठीक है। यहाँ तो थोड़ा लेट ही हो चुका क्योंकि पहले ही इसने यहाँ ब्रेक कर दिया था, पर यहाँ भी ठीक है, मैंने एग्जाम्पल के लिए इतने लगा रखे थे।
तो I hope आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गया होगा कि कैसे अगर आप सिर्फ बेसिक स्ट्रक्चर को देखते हो, ठीक है, स्ट्रक्चर देखते हो और अपना ये देखते हो कि मैं कितना लॉस ले सकता हूँ, अभी किसमें कितना पोटेंशियल बाकी है, एक उसने पहले ही रैली कर चुका है और उसके बाद भी वो रैली करने की जा रहा है, तो क्या उसके चांसेस पहले ही जितने स्ट्रॉन्ग हैं, क्या वो पहले 100% था तो क्या अभी भी वो 100% है, तो अभी शायद वो 80% होगा, 70% होगा। तो हम लोग क्यों ना एक ऐसा ऑप्शन देखें जिसमें हमें एक प्रूफन दिखे कि हाँ भाई यहाँ से भी गया था, यहाँ से भी गया था, अब यहाँ से भी जा सकता है। तो जब हमें दो बार प्रूफन रिजल्ट मिल रहे हैं तो हम तीसरी बार चाहे तो उस पर हम ट्रेड कर सकते हैं। सो गाइस ये कोई रिकमेंडेशन नहीं था, I hope ये चीज़ आप लोग समझ गए होंगे। ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए मैंने market structure समझाने के लिए आप लोग को ये वीडियो बनाया था। तो इस वीडियो को एंड करते हैं, और भी ऐसे नॉलेजफुल वीडियो के लिए आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हो और वीडियो को लाइक कर सकते हो। तो चलो कल फिर मिलते हैं और भी ऐसे वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।